हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. पिछले कुछ हफ्तों से हम फ्यू मिनट सीरीज में ज्योग्राफी में एक स्पेशल सीरीज की बात कर रहे हैं जहां पे हम हर हफ्ते एक एक वर्ल्ड क्लाइमेट टाइप डिस्कस कर रहे हैं। ना ये एक ऐसा टॉपिक है जो कि बहुत इलेबोरेट टॉपिक है। रीजन there being दुनिया में बहुत सारे तरह के क्लाइमेट्स हैं, उनके उतने ही ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। तो जैसा मैं हर लेक्चर में कहती हूँ कि इस सीरीज का आइडिया बहुत सिंपल है, एक हफ्ते में आप एक जो है क्लाइमेट टाइप पढ़ें and by the time you reach your prelims आपका ये पूरा टॉपिक प्रिपेयर हो चुका होगा। तो चलिए इसी बात को ध्यान में रखते हुए अपना आठवां लेक्चर शुरू करते हैं। ऑलरेडी सात क्लाइमेट टाइप्स हम डिस्कस कर चुके हैं। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है cool temperate western margin climate, जिसे आप ब्रिटिश क्लाइमेट भी कहते हो। तो अब मैं क्विकली आपको मैप में दिखाती हूँ। यहाँ पे जो आपको कलर्ड रीजन्स दिख रहे हैं वो जो है ब्रिटिश टाइप क्लाइमेट का पार्ट कहलाते हैं, जिसे हम cool temperate western margin type climate भी कहते हैं। ये नाम हम जस्टिफाई करेंगे कि ऐसा क्यों लिखा हुआ है, लेकिन सबसे पहले मैं आपको लैटिट्यूड दिखाती हूँ, राइट। तो मैंने आपको पहले भी ये डायग्राम कई बार दिखाया है कि दुनिया में अगर हम कॉन्टिनेंट्स की बात करें और लैटिट्यूड्स देखें तो जीरो से दस डिग्री पे आपको हमेशा इक्वेटोरियल क्लाइमेट मिलेगा। इसी तरह से डिफरेंट लैटिट्यूड्स की रेंज में जब आप ईस्टर्न मार्जिन से वेस्टर्न मार्जिन की तरफ जाएंगे तो आपको डिफरेंट क्लाइमेट टाइप्स मिलेंगे। इसी में जो है आज हम डिस्कस करेंगे ब्रिटिश टाइप क्लाइमेट, जो कि किस लैटिट्यूड में मिल रहा है। आप ध्यान से देखिए, 45 डिग्री लैटिट्यूड से लेके 65 डिग्री लैटिट्यूड तक जो है कैटेगोरिकली कॉन्टिनेंट्स की वेस्टर्न मार्जिन पे आपको इस तरह का क्लाइमेट मिलेगा, राइट। तो ये जो आपको सेटअप दिखाया है this is true for all the continents, right. इसमें आप देखेंगे एक पर्टिकुलर सेट ऑफ लैटिट्यूड पे whenever you move from eastern margin to western margin in a particular continent, आपको जो है ये पर्टिकुलर क्लाइमेट टाइप्स मिलेंगे, राइट। अब ब्रिटिश क्लाइमेट टाइप को अगर आप देखें वेस्टर्न डायरेक्शन में है, ये western margin of a continent पे है। तो अब आप मैप पे वापस आइए तो आप देखिए कि आपको कॉन्टिनेंट्स की वेस्टर्न मार्जिन पे ये क्लाइमेट मिल रहा है, राइट। सो बेसिकली होता क्या है कि ये वेस्टर्न मार्जिन से जुड़ा हुआ क्लाइमेट है। सेकेंडली अगर आप जोन को देखें तो ये जोन जो है बियॉन्ड द ट्रॉपिक्स है। ये अगर आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से कैप्रिकॉर्न के बीच का रीजन यदि आपका ट्रॉपिक्स है तो बियॉन्ड द ट्रॉपिक्स आपको पता है ये टेम्परेट रीजन में लाए करते हैं। अब टेम्परेट रीजन में भी अगर आप देखेंगे कूल टेम्परेट कहा जाता है इसे। सो बेसिकली आप टेम्परेट रीजन को भी दो भागों में डिवाइड करते हैं। अगर मैं आपको दिखाऊं, सो बेसिकली 30 डिग्री से 45 डिग्री का जो टेम्परेट रीजन है उसे वार्म टेम्परेट जोन कहते हैं। एंड बियॉन्ड दैट यानी कि जो 45 डिग्री से 65 डिग्री तक का जोन है उसको आप कूल टेम्परेट कहते हो।
That is why this particular climate is called cold temperate western margin climate, right. और अगर आप इस रीजन को देखें तो आप अपने आप समझ जाएंगे कि इस रीजन में मिलने की वजह से इसे British Type Climate भी कहा जाता है। तो एग्जाम में यूजुअली British Type Climate इसका नाम दिया जाता है, राइट, अ, लेकिन बाकी रीजन्स में भी आप देख सकते हैं ये मिलता है। Now let's understand इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं और कहाँ पे जो है कुछ एक्सेप्शंस हैं, कुछ चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। नाउ जिन लैटिट्यूड्स की हमने बात करी है, राइट, मैं आपको दोबारा दिखा देती हूँ, राइट, 45 डिग्री से 65 डिग्री लैटिट्यूड के बीच में वेस्टर्न मार्जिन्स पे ये जो है आपको Climate Type मिल रहा है। सो बेसिकली जिन लैटिट्यूड्स की हम बात कर रहे हैं वहां पे कौन सा विंड सिस्टम है, वेस्टर्लीज। तो पहला पॉइंट क्या है कि ये जो रीजन है ये under the influence of westerlies रहते हैं थ्रू आउट द ईयर। क्यों बता रही हूँ बाद में बताऊंगी, आप बस पहले इस पॉइंट को देखिए। दूसरा पॉइंट देखिए, आपने साइक्लोन्स पढ़े होंगे, हम ट्रॉपिकल साइक्लोन्स पढ़ते हैं, टेम्परेट साइक्लोन्स भी पढ़ते हैं। सो बेसिकली ये जो जोन है ये आपका टेम्परेट साइक्लोन्स के लिए बहुत ही ज्यादा फेमस है, राइट। जितना भी आप फ्रंट्स का कॉन्सेप्ट समझते हैं वो इन हायर लैटिट्यूड्स में होता है, टेम्परेट जोन में होता है। अब मैं आपको क्यों बता रही हूँ, कभी भी हम रेनफॉल की बात करते हैं ना, जब हम साइक्लोनिक रेनफॉल कहते हैं तो हमेशा हम ट्रॉपिकल साइक्लोन्स की बात करते हैं, लेकिन टेम्परेट साइक्लोन से भी तो रेनफॉल आ रहे हैं। तो ये जो टेम्परेट जोन है ये स्पेसिफिक जब हम लैटिट्यूड्स की बात कर रहे हैं इनमें बहुत ज्यादा प्रिवेलेंट रहते हैं टेम्परेट साइक्लोन्स। अब दो पॉइंट्स देखे हमने, एक हमने देखा वेस्टर्लीज, एक हमने देखे टेम्परेट साइक्लोन्स, राइट। अब याद रखिएगा इन दोनों से ही यहाँ पे बहुत ज्यादा रेनफॉल होती है। कैसे? सबसे पहले आप वेस्टर्लीज देखें तो वेस्टर्लीज जो है moisture laden winds from water to land की तरफ जा रही है, यानी कि अपने साथ बहुत सारा मॉइस्चर लेके लैंड की तरफ जाएगी और यहाँ पे क्या करेगी, बहुत ज्यादा रेनफॉल करेगी, right, which is actually true for southern hemisphere as well, right. तो यहाँ पे सबसे पहली रेनफॉल किसकी वजह से होती है, वेस्टर्लीज की वजह से होती है, राइट। आगे जाके हम पढ़ेंगे कि यहाँ पे कुछ एक्सेप्शन भी है, but we'll come to that, ठीक है। ओके, सेकेंड चीज, क्योंकि ये टेम्परेट साइक्लोन्स के जोन्स हैं, उनसे जो रेनफॉल होगी वो भी इन जोन्स में रेनफॉल को केटर करेगी। यानी कि अगर मुझसे पूछ लिया जाए कि रेनफॉल क्यों हो रही है, पहला रीजन क्या है आपका, वेस्टर्लीज, क्योंकि ये वेस्टर्न मार्जिन्स पे लाई कर रहे हैं, और दूसरा साइक्लोन्स की वजह से, कैटेगोरिकली टेम्परेट साइक्लोन्स। तो दोनों की वजह से ही आप देखोगे यहाँ पे एडिक्वेट रेनफॉल होगी throughout the year, right. और एक और चीज, अगर आप अमाउंट ऑफ रेनफॉल देखें वो डिक्रीज करेगी from western margins to eastern margins. क्यों? देखो बहुत सिंपल है, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। हवा कुछ इस तरह से आ रही है तो क्या होगा, जो वेस्टर्न मार्जिन है वहां पे मेजॉरिटी मॉइस्चर शेड कर देगी। बाय द टाइम ये ईस्ट की तरफ आगे आगे बढ़ेगी, बिकॉज पिछले रीजन में मेजॉरिटी मॉइस्चर शेड कर चुकी है, तो आगे की तरफ बढ़ते हुए मॉइस्चर जो है कम हो जाएगा।
ठीक है जी, याद रहेगा। चलिए यहाँ पर भी I have a specific pointer to discuss here जो मैं आगे डिस्कस करूंगी। नेक्स्ट हम देखते हैं relief can also make a great difference. यहाँ पे जो है हम बात करेंगे रिलीफ क्यों कह रही हूं मैं, देखो बहुत सिंपल है कि कुछ रीजन्स लो लैंड होंगे, कुछ रीजन्स हाई लैंड होंगे, राइट। कहीं कहीं पे आप देखोगे माउंटेन रीजन्स भी मिलेंगे, राइट। न्यूजीलैंड में आप देखोगे सदर्न आल्प्स मिलेंगे, इस रीजन में आप देखोगे स्कैंडिनेवियन हाईलैंड्स मिलेंगे। और बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है यहाँ पे आपके होते हैं रॉकी माउंटेन्स। अब रॉकी माउंटेन्स के होने की वजह से क्या होती है, नॉर्मल रेनफॉल के साथ साथ यहाँ पे ओरोग्राफिक रेनफॉल भी होती है। तो होगा क्या, वेस्टलीज यहाँ पे आ रही हैं, लेकिन होगा क्या, यहाँ पे होगी आपकी ओरोग्राफिक रेनफॉल, राइट। अब ओरोग्राफिक रेनफॉल में क्या होता है कि जब भी किसी हाईलैंड पे मॉइस्चर लेडन विंड्स आती हैं तो वो किसी भी पहाड़ या हाईलैंड के एक तरफ पे मेजॉरिटी रेनफॉल कर देती है। अब होगा क्या, क्योंकि मॉइस्चर लेडन हवाओं ने एक ही तरफ मेजॉरिटी रेनफॉल कर दी, by the time they reach the other side तो रेनफॉल जो है बहुत ज़्यादा कम हो जाती। क्यों? क्योंकि मेजॉरिटी मॉइस्चर यहाँ पे शेड हो चुका है। तो यहाँ पे आप याद रखेंगे कि जो ऐसे रीजन्स हैं जो हाईलैंड्स हैं वहाँ पे ओरोग्राफिक रेनफॉल भी हो सकती है, राइट। और यहाँ पे एक जो बहुत स्पेसिफिक चीज होगी इन जनरल, अब आप देखिए यहाँ पे वेस्टलीज का इन्फ्लुएंस बहुत ज्यादा है, लेकिन रॉकी माउंटेन्स के आसपास वाले रीजन में वेस्टलीज का इन्फ्लुएंस थोड़ा कम है। क्यों? बिकॉज मेजॉरिटी वेस्टलीज के लिए अब रॉकी माउंटेन्स क्या है, बैरियर बन के आ चुकी है। इनकी वजह से इसके एक तरफ बहुत ज्यादा रेनफॉल होगी, by the time they reach the other side rainfall कम हो चुकी होगी। But just to let you know again, rainfall western margin पे ज्यादा हुई और ईस्टर्न मार्जिन तक आते हुए कम हो गई। ठीक है जी, याद रहेगा। अब रेनफॉल में ही एक चीज याद रखना कि जो है आ, अगर आप सदर्न हेमिस्फीयर पे देखो तो सदर्न हेमिस्फीयर पे लैंड बहुत कम है, ओशन बहुत ज़्यादा है। तो ओशन ज़्यादा होने की वजह से आप, आप मैप से भी देख सकते हो और इन जनरल भी आपको बताया जाता है कि दुनिया में नदर्न हेमिस्फीयर में लैंड ज़्यादा होता है और सदर्न हेमिस्फीयर पे ओशंस या वाटर बॉडी ज़्यादा होती हैं। तो वैसे भी क्योंकि सदर्न हेमिस्फीयर में ओशन का इन्फ्लुएंस, मैरिटाइम इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा रहेगा, कॉन्टिनेंट्स आप देखिए बहुत नैरो हैं, इस वजह से भी रेनफॉल बहुत ही ज़्यादा होगी। ठीक है जी, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट, अब ये तो हमने बेसिक सी रेनफॉल के बारे में चीज़ समझ ली। आपको नहीं लगता कि ये जो यूरोप के रीजन्स हैं ये बहुत ज़्यादा ठंडे होने चाहिए? क्यों? क्योंकि पोलर रीजन्स के देखिए कितने आसपास हैं, तो यहाँ पे कभी-कभी क्या होता है, अनयूजुअल कोल्ड स्पेल्स भी होते हैं। अब यहाँ आप सोचोगे कि यहाँ तो हमेशा ही कोल्ड स्पेल होना चाहिए बिकॉज ये रीजन्स तो बहुत ही ज़्यादा क्लोज हैं पोलर रीजन्स के। तो yes, there are certain cold spells, ठीक है, जहाँ पे क्या होता है कि जो आपके पोलर कॉन्टिनेंटल एयर मास है, यानी कि जो कोल्ड एयर मास है वो इन रीजन्स को हिट करते हैं और यहाँ पे बहुत ही देर तक कोल्ड स्पेल्स आ सकते हैं। लेकिन ये हमेशा ट्रू नहीं है। क्यों ट्रू नहीं है? उसका रीजन है यहाँ पे आपकी एक ओशन करंट आती है। सो बेसिकली यहाँ से आपकी गल्फ स्ट्रीम आ रही है। गल्फ स्ट्रीम जो है इवेंचुअली नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट बन जाती है। तो गल्फ स्ट्रीम जो है अगर आप देखो तो वार्मर रीजन से कोल्डर रीजन की तरफ आ रही है। सो ओनली बिकॉज ऑफ जो ये Gulf Stream eventually northern Atlantic drift बन जाती है, यहाँ पे वार्मर वाटर लेके आती है। अब क्योंकि यहाँ पे वार्म वाटर आता है तो बारिश होने का मैकेनिज्म क्या है कि हीटिंग जो होती है इंसुलेशन से, उससे बादल बनते हैं और बारिश होती है। सो बेसिकली अगर ये जो आपकी ओशन करंट है नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट यहाँ पे नहीं आती तो यहाँ पे हमेशा ही कोल्ड स्पेल आते रहते हैं। बट नाउ बिकॉज कैटेगोरिकली यहाँ पे नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट आ रही है, वार्मर वाटर आ रहे हैं, इसीलिए यहाँ पे रेनफॉल बहुत होती है और जो है आपकी जो ठंडे रीजन्स हैं राइट, वो बहुत ज़्यादा नहीं बन पाते। वैसे मैं आपको एक बात बताऊं तो आप ये चीज़ डिफरेंट अलग चैप्टर में भी पढ़ते हो कि अगर ये नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट नहीं होती तो यहाँ पे जितने भी पोर्ट्स हैं वो बहुत फ्रोजन होते और यहाँ से ट्रेड हो ही नहीं सकता था। इट इज़ ओनली बिकॉज ये वार्म ओशन करंट वहाँ पे आती है कि वहाँ पे जो एक्सट्रीम कंडीशंस है वो नहीं होती, यहाँ पर रेनफॉल भी होती है। और ये एक्सट्रीम कंडीशंस कभी कभी आप देखोगे due to certain polar air masses जब यहाँ आते हैं तभी होती है। इसीलिए ऑल्दो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि विंटर बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम होनी चाहिए, यहाँ पे विंटर्स जो है माइल्ड होती हैं। इसीलिए देखो कि बहुत अच्छा एटमॉस्फेयर होता है यहाँ पे, to stay not the atmosphere, basically climate जो है बहुत अच्छा होता है, तो यहाँ पे पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा uh, रहती है। ठीक है जी, चलिए आगे देखते हैं। यस, नाउ मैंने आपको बताया था ओशन का इन्फ्लुएंस हमेशा ही रहेगा। आप देखिए सब जगह ओशन का इन्फ्लुएंस रहेगा, इसीलिए इसको यूरोपियन मैरिटाइम क्लाइमेट भी कहते हैं। बस डिफरेंस क्या है कि यहाँ पे जो सदर्न हेमिस्फीयर में ओशन का इन्फ्लुएंस है वो बहुत ही ज़्यादा रहेगा। क्यों? बिकॉज ओशन है ही बहुत ज़्यादा। कॉन्टिनेंट आप देखिए सदर्न हेमिस्फीयर में कितना नैरो है, आप नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में देखिए कितने एक्सटेंसिव कॉन्टिनेंट्स हैं, राइट। तो बिकॉज सदर्न हेमिस्फीयर में नैरो कॉन्टिनेंट्स है, ओशन का इन्फ्लुएंस ज़्यादा है, इसीलिए ओशियानिक इन्फ्लुएंस सदर्न हेमिस्फीयर में बहुत ज़्यादा होगा, राइट। अब होगा क्या, ध्यान देना कि सदर्न जहां भी ओशन का इन्फ्लुएंस होता है ना, वहां कभी एक्सट्रीम टेम्परेचर्स नहीं होते। तो जो एवरेज डेली टेम्परेचर होगा, मान लो कि अगर हम ऊपर के रीजन्स की बात करते हैं तो गर्मियों में आप देखोगे पंद्रह डिग्री दिन का टेम्परेचर रहता है, या जो आपके समर्स का टेम्परेचर होता है, और विंटर में भी आप देखोगे ये टेम्परेचर होता है। तो जो डिफरेंस है राइट, वो एक्सट्रीम टेम्परेचर्स पे रहता है। This is the extreme that is possible. Extreme बहुत ज़्यादा कोल्ड क्यों नहीं हो रहा, रीजन देयर बीइंग वहां पे गल्फ स्ट्रीम है। अब ये जो डिफरेंस है ये और भी कम हो जाता है सदर्न हेमिस्फीयर के लिए, राइट। क्यों? क्योंकि ओशियानिक वाटर ज़्यादा है और कॉन्टिनेंटल मास भी बहुत ज़्यादा कम है, इसीलिए जो एवरेज ड्यूरेशन है टेम्परेचर की वो बहुत कम हो जाती है। यहाँ पे हमेशा ही इक्विटेबल टेम्परेचर होता है, ना एक्सट्रीम में बढ़ता है ना एक्सट्रीम में घटता है ड्यू टू मैरिटाइम इन्फ्लुएंस।
ठीक है जी, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे मैंने आपको एक चीज़ क्या बताई थी जो मैंने आपको पहले बता दी थी कि वेस्टर्लीज जो है बहुत ज़्यादा पेनेट्रेट नहीं कर पाती नॉर्दर्न अमेरिका को। क्यों? क्योंकि रॉकीज की वजह से एक ही तरफ सारी रेनफॉल हो जाती है। ठीक है जी, याद रहेगा। चलिए तो अब जो हमने चीज़ें पढ़ी हैं उसको कंसोलिडेट कर लेते हैं क्विकली। पहले हमने क्या पढ़ा, रेनफॉल वेस्टर्लीज और टेम्परेट साइक्लोन्स की वजह से हो रही है, लेकिन यहाँ पे हमने एक एक्सेप्शन पढ़ा है। कहाँ पे पढ़ा है कि बहुत ज़्यादा रॉकी माउंटेन्स में जो है वेस्टर्लीज पेनिट्रेट नहीं कर पाती। ठीक है, चलिए एक और चीज़ जो मैंने आपको बोली है कि सदर्न हेमिस्फीयर में जो है मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस ऑफ सी रहेगा, राइट। क्यों? क्योंकि वहाँ पे नैरोनेस ऑफ कॉन्टिनेंट्स है और इसलिए वहाँ पे रेनफॉल होगी, लेकिन जो एवरेज रेंज ऑफ टेम्परेचर है वो बहुत डिफरेंट नहीं रहेगा क्योंकि moderate rate of influence of sea रहेगा। वेन रेनफॉल में भी डिफरेंस होगा, क्यों? लो लैंड में सेपरेट होगी और highlands, for example Rocky Mountains ले लो, न्यूजीलैंड में सदर्न वेल्स ले लो, स्कैंडिनेवियन आइलैंड्स ले लो आप, तो वहां पे ओरोग्राफिक रेनफॉल होगी। और विंटर्स जो है माइल्ड होंगी, क्यों? क्योंकि यहाँ पे वार्मिंग इन्फ्लुएंस आएगा कैटेगोरिकली ब्रिटिश रीजन में नॉर्दर्न ड्रिफ्ट की वजह से, लेकिन कुछ कोल्ड स्पेल्स भी होंगे जो कि यूरोप में आएंगे। अब मुझे बताओ ये जो अनयूजुअल कोल्ड स्पेल्स हैं क्या ये सदर्न हेमिस्फीयर में होंगे? बिल्कुल नहीं होंगे, राइट। यहाँ पे मॉडरेट टेम्परेचर रहेगा, क्यों? Again moderating influence of sea की बात हो रही है। ठीक है जी, तो ये चीज आपने याद रखनी है। चलिए नेचुरल वेजिटेशन देखते हैं। अब यूजुअली यहाँ पे डेसिडुअस फॉरेस्ट रहेंगे, राइट। डेसिडुअस फॉरेस्ट क्या होते हैं? जो साल में एक बार जो है अपने लीव्स को शेड करते हैं। यूजुअली यहाँ पे कोल्ड सीजन में शेड होता है सो दैट वो अपने आप को फ्रॉस्ट, स्नो इन सबसे बचा पाए। लेकिन अब मैंने आपको बताया था कुछ अगर नॉर्मल फॉरेस्ट हैं, डेसिडुअस हैं, तो हाईलैंड्स भी होंगे। अब हाईलैंड्स में क्या होता है? हाईलैंड्स मैंने आपको बताया स्कैंडिनेवियन हाईलैंड्स हो सकते हैं, न्यूजीलैंड के सदर्न एल्प्स हो सकते हैं। तो यहाँ पे डेसिडुअस ट्रीज बहुत ज़्यादा नहीं होते, यहाँ पे कॉनिफर्स ज़्यादा होते हैं। कॉनिफर्स क्या होते हैं? जिनमें कोनिकल शेप में चीज़ें होती हैं। कोनिकल शेप में क्यों होती है? वहां पे एनवायरनमेंट ऐसा अडेप्ट हुआ हुआ है बिकॉज इन पे स्नोफॉल गिरेगी तो कोनिकल होने की वजह से स्नोफॉल जो है नीचे की तरफ गिर जाती है। आपने ये चीज़ घर बनते समय भी देखी होगी कि जहां पे भी स्नोफॉल ज़्यादा होती है वहां पे घरों की छतें जो है स्लांटिंग होती है सो दैट स्नो जमे ना उन पे और नीचे की तरफ आ जाए। ठीक है जी, तो नेचुरल वेजिटेशन ने भी खुद को जो है वहां के एटमॉस्फेयर के हिसाब से ढाला हुआ है। ठीक है, चलिए इकोनॉमिक डेवलपमेंट देखते हैं। अब यहाँ पे लंबरिंग तो बहुत ही ज़्यादा होती है। लंबरिंग यानी जो लकड़ी का काम होता है। अब उसका बहुत ज़्यादा रीज़न क्या है कि यहाँ पे डेसिडुअस फॉरेस्ट है, यहाँ का जो हार्डवुड है बहुत ही बढ़िया लकड़ी उसको माना जाता है। प्लस ये जो सारे फॉरेस्ट है ना, ये सारे आप देखोगे इनके बिल्कुल लाइन में है, राइट। जैसे एवरग्रीन फॉरेस्ट होते हैं ना, वहाँ पे दिक्कत क्या होती है, एवरग्रीन फॉरेस्ट कौन से होते हैं, जो साल भर जहाँ पे रेनफॉल हो रही है, इक्वेटोरियल रीजन्स में जो मिलते हैं, क्योंकि इक्वेटर वाले जोन्स में साल भर आपकी रेनफॉल हो रही है, वहाँ पे क्या होता है ना, पेड़ बहुत ही पास पास होते हैं, तो इस वजह से ना फॉरेस्ट को क्रॉस करके आ, करने की भी जगह नहीं होती, बिकॉज क्लोजली स्पेस्ड होते हैं वहाँ पे पेड़। तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे देखा जाता है जो डेसिडुअस ट्रीज में जो भी जिन ट्रीज से आप हार्डवुड ले सकते हो, एक तो वो लाइन में प्लेस्ड होते हैं, राइट, उनमें स्पेसेस भी होती हैं कि उनको क्लियर करके इजीली इंडस्ट्री तक लेके जाया जा सकता है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है कि लंबरिंग यहाँ बहुत फेमस है। अगेन आप देखोगे इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत ज़्यादा है, कैटेगोरिकली यूरोप में देखोगे तो इन रीजन में मिनरल्स भी बहुत ज़्यादा है। आपने रूहर रीजन तो सुना ही होगा जब आप पढ़ते हो, राइट। अगेन आप देखोगे कि जो यहाँ पे एग्रीकल्चर है उनमें भी इंडस्ट्रीज़ का यूज़ हो रहा है, एज इन जो इक्विपमेंट्स हैं, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, तो इंडस्ट्रियलाइजेशन भी बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। अगेन अगर आप एग्रीकल्चर की बात करते हो, वैसे तो देखो यहाँ पे वीट बहुत ज़्यादा ग्रो होता है, बट बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट नहीं होता, यहीं पे खपत हो जाती है, वो जो है अपनी यूजेज के लिए ही यहाँ पर यूज़ करते हैं, तो बहुत एक्सपोर्ट्स नहीं होता है यहाँ पे एग्रीकल्चर का, मिनिमल होता है इन टर्म्स ऑफ वीट। लेकिन एग्रीकल्चर के और भी तरीके हैं, फॉर एग्जाम्पल मिक्स्ड फार्मिंग बहुत ज़्यादा है इन रीजन्स में, आप देखोगे डेयरी, कैटल रियरिंग बहुत ज़्यादा है, इनसे जो आगे चीज़ें मिलती हैं, फॉर एग्जाम्पल जो आपका चीज़ होता है, जो आपका बटर होता है, वो एक्सपोर्ट के लिए यूज़ किया जाता है। सिमिलरली मार्केट गार्डनिंग बहुत ज़्यादा है, इंडस्ट्रीज़ हैं, छोटी छोटी टाउनशिप्स हैं, तो जो भी सामान चाहिए होता है उसके हिसाब से वही जो है क्रॉप ग्रो कर ली जाती है। ट्रक फार्मिंग भी जिसे कहते हैं कि इतना पास मार्केट के आपकी चीज़ ग्रो होती है कि रात भर में ही मार्केट तक पहुंच जाती है with the help of trucks, इसलिए उसको ट्रक फार्मिंग भी कहते हैं। तो ये जो पूरा रीजन है यहाँ पे लंबरिंग भी हो रही है, एक हद तक इंडस्ट्रियलाइजेशन भी है और एग्रीकल्चर भी जो है हो रहा है। लेकिन yes, a lot of crops are just used for let's say for the people over there, और स्पेसिफिक चीज़ों के एक्सपोर्ट्स बहुत ज़्यादा कम है, जिसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल मैंने आपको क्या दिया, वीट दिया। ठीक है जी, तो ये आपका British Type Climate है। सारे पॉइंट्स जो है बहुत डिटेल में डिस्कस किए हुए हैं, राइट। आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करके देख लीजिए, आपका डेफिनेटली सॉल्व होगा। तो I hope you learn something new today. कोशिश यही रहती है कि आपसे कॉन्सेप्ट जो है डिटेल में डिस्कस करें, बट बिफोर आई लीव, हर बार हम बात करते हैं कि हमारा Prelims क्रैश कोर्स शुरू हो चुका है, one of the most detailed courses available, right. Static component uh, जो है कवर होगा आपका, करंट कंपोनेंट कवर होगा, एंड एक बार किसी चीज़ की क्लास हो जाती है, राइट, तो एंड में जो भी आपके करंट अफेयर्स बचेंगे उनके लिए इन दी एंड एक वीक सेपरेट है, सो दैट आपके करंट अफेयर्स कोई रहना चाहे, right. And again there are MCQs for practice. जो बच्चे जुड़े भी हुए हैं आप उनसे भी पूछ सकते हैं कि पर टॉपिक आपको एमसीक्यूज मिलते हैं, मॉड्यूल वाइज एमसीक्यूज मिलते हैं, फाइनली एट फुल लेंथ टेस्ट भी मिलेंगे, मेंटर्स भी हैं, they can help you work with your time table, क्या आपको रिसोर्सेज पढ़ने चाहिए, फॉर एवरीथिंग एक हैंड होल्डिंग की अप्रोच है यहाँ पे। और बहुत ही, uh, बहुत ही, बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव एंड क्यूरेटेड कंटेंट है, राइट। क्यूरेट होना भी कंटेंट बहुत ज़रूरी है कि क्या Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है पढ़ना। तो आप इस कोर्स का पार्ट बन सकते हैं। इसकी डिटेल्स के लिए हमारा नंबर और ईमेल आईडी यहाँ पे है। Uh, that was all for the day. I hope हमने आज फिर कुछ नया सीखा है। तो मिलते हैं अगले हफ्ते। ऑल द बेस्ट दोस्तों, बाय बाय।